एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप ma 1st year में हैं और आपने hindi sahitya ले रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है क्योंकि हम बात करेंगे 2017 के अंतर्गत जो Hindi Sahitya का सेकंड पेपर, सॉरी यहाँ पे 17 होना चाहिए, 17 में Hindi Sahitya का जो सेकंड पेपर आया था वो किस प्रकार से आया था, उसमें कौन-कौन से प्रश्न पत्र, कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए थे और हमें उन्हें किन प्रकार से करने थे, इन सारी चीज़ों की जानकारी इस वीडियो के अंतर्गत आपको मिलेगी। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात करें, अगर हो सकता है आपके यहाँ प्रश्न पत्र बदला गया हो, यहाँ पे द्वितीय प्रश्न पत्र का नाम है आधुनिक गद्य, हो सकता है ये आप में तृतीय प्रश्न पत्र या चतुर्थ प्रश्न पत्र में दिया हो, तो इससे आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, बस आपको पढ़ना वही सब कुछ रहता है, बस थोड़ा बहुत इधर उधर कर दिया जाता है। ठीक है, देखते हैं, जैसे ही आपको प्रश्न पत्र मिलेगा वहां पे एक नोट करके इंस्ट्रक्शन दे दिया जाएगा। इसमें लिखा है प्रश्न पत्र कुल 3 खंडों में विभाजित है, जो आप सभी को पता होता है प्रश्न पत्र को 3 खंडों में बांट दिया जाता है, खंड आ, खंड बा और खंड सा। खंड आ का मतलब होता है अति लघुत्तरीय प्रश्न, खंड बा का मतलब होता है लघुत्तरीय प्रश्न और खंड सा का मतलब होता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, प्रत्येक खंड के दिए गए निर्देशानुसार प्रश्नों के अत-, उत्तर दीजिए। ठीक है, मतलब कह रहे हैं खंड, अब आप जब देखेंगे जैसे यहाँ पे खंड आ लिखा है अति लघुत्तरीय प्रश्न, तो इसके नीचे एक आपको नोट अर्थात निर्देश करके एक इंस्ट्रक्शन दे दिया जाएगा, उसको आपको पढ़ना रहेगा, फिर उसी के हिसाब से उन प्रश्नों के जवाब देने रहेंगे। अति लघुत्तरीय प्रश्न में आपसे कुल मिला के 10 प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या कुल 10 प्रश्नों के उत्तर दीजिए, यहाँ पे आपको बता दिया गया है। ठीक है, अधिकतम शब्द सीमा 25 शब्दों की है, मतलब कह रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा आप 25 शब्द लिख सकते हैं, 25 स-, शब्द से ज़्यादा मत लिखिएगा। ठीक है, यहाँ पे अधिकतम सीमा बताया गया है इसीलिए। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है 25 शब्द में आपको अपने प्रश्न को पूरा करना रहेगा। चलिए देखते हैं प्रश्न, प्रश्न एक का का नंबर। ठीक है, प्रश्न एक का का नंबर या प्रश्न पहले का पहला प्रश्न जो है क्या कह रहा है, प्रेमचंद्र के गोदान के अतिरिक्त दो अन्य उपन्यास के नाम लिखिए। ठीक है, प्रेमचंद्र का गोदान एक तो आपको पता ही होगा, इसके अतिरिक्त आपको दो और उपन्यास उनके लिखने रहेंगे। यहीं पे खा नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के दो निबंध संग्रहों के नाम लिखिए। ठीक है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी के दो निबंध संग्रह कौन कौन से हैं उनके आपको नाम लिखने रहेंगे, यहाँ पे बताना रहेगा। वैसे ही आगे देखें गा नंबर प्रश्न, विद्या निवास, कौन से विद्या निवास मिश्र के प्रथम निबंध संग्रह का नाम नामोल्लेख कीजिए। मतलब विद्या निवास मिश्र जो थे उनका जो प्रथम निबंध संग्रह रहा उसका क्या नाम था उसको आपको बताना रहेगा। ठीक है, घा नंबर प्रश्न यहीं पे आपको दे दिया जाएगा, hindi की पहली कहानी का नाम लिखिए। hindi की पहली कहानी का नाम क्या रहा ये आपको यहाँ पे बताना रहेगा। ठीक है, फिर आगे यहीं पे आपको अंगा नंबर दे दिया जाएगा कि मोहन राकेश के दो नाटकों का नाम लिखिए। ठीक है, दो नाटकों के नाम आपको लिखने रहेंगे, वो भी किसके, मोहन राकेश के, तो ये आपको यहाँ पे बताना रहेगा। तो ये सारी चीज़ें आई होप दो दो चार चार, अ, शब्द में ही पूरी हो जाएंगी, 25 वो शब्दों की तो बात ही दूर है। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को आपको लिखना रहेगा। ऐसे ही आपका 4 नंबर प्रश्न दे दिया जा रहा है कि रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नामोल्लेख कीजिए, ठीक है। रामचंद्र शुक्ल के किसके निबंध संग्रह जो रहा इनका, उसका आपको नामोल्लेख करना रहेगा। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको केवल 10 प्रश्न करने हैं, 10 से ज़्यादा नहीं करने हैं, उस पर आपको नंबर नहीं मिलेगा, बस केवल 10 प्रश्नों के आपको उत्तर मिल, ओ, नंबर आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं छह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि फणीश्वर नाथ रेणु की दो कहानियों के नाम लिखिए। फणीश्वर नाथ रेणु की जो दो कहानियां हुई हैं उनके आपको नाम लिखना रहेगा, ठीक है। जा नंबर प्रश्न यहीं पे बोल रहा है कि अज्ञेय के दो उपन्यास के नाम लिखिए। अज्ञेय जी जो हैं, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, उनके दो उपन्यास जो हैं उनके आपको नाम लिखना रहेगा। किन्हीं दो उपन्यासों के आप आपने यहाँ पे नाम लिख सकते हैं। आगे हम देखते हैं क्या दिया हुआ है। आगे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे झा नंबर प्रश्न जो दिया है, कह रहा है चिड़िया रैन बसेरा, ठीक है। क्या चिड़िया रैन बसेरा निबंध के लेखक का नाम लिखना रहेगा, आपको बताना रहेगा कि इसके लेखक कौन है, ठीक है। यहीं पे देखते हैं यहाँ नंबर प्रश्न आपसे पूछ ले रहा है, जयशंकर प्रसाद की दो प्रसिद्ध कहानियों का नामोल्लेख कीजिए। जयशंकर प्रसाद जी ने किन्हीं जो उनकी उन्होंने कहानियाँ लिखी उनमें से किन्हीं दो कहानियाँ जो आपको पता हो उनके आपको नाम बताना रहेगा, ठीक है, जो जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखी गई हों। जब आपके यहाँ पे 10 प्रश्न समाप्त होते हैं मेरे प्यारे दोस्त अति लघु उत्तरीय के, तो वहीं से आपका खंड बा स्टार्ट हो जाता है, अर्थात लघु उत्तरीय प्रश्न वहीं से स्टार्ट हो जाता है। इसके नीचे भी नोट करके एक इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, यहाँ पे लिखा गया है किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अभी आपने 10 प्रश्नों के उत्तर दिए अति लघु उत्तरीय में, ठीक है। अब आप जब आप लघु उत्तरीय में आ रहे हैं तो आपको 5 प्रश्नों के उत्तर देने रहते हैं, और जब आप दीर्घ उत्तरीय में आते हैं तो आपको केवल 2 प्रश्नों के उत्तर देने रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे शब्द सीमा बताई गई है 200 वर्ड, मतलब 200 वर्ड में आपको क्या करना रहेगा, 200 शब्दों में अपने इस प्रश्न को उत्तर को पूरा करना रहेगा, ठीक है। एग्जाम जो चेक कर रहा होगा एग्जामिनर, उसको संतुष्ट करना रहेगा 200 शब्दों में। तो ये सारी कला आपके हाथों में होनी चाहिए, आपको शब्द सीमा पता होना चाहिए, वहाँ पे गिनना नहीं है, बस आपको एक अनुमान लगाना है कि 200 वर्ड हो गए होंगे, ठीक है। देखते हैं प्रश्न यहाँ पे किस प्रकार से पूछे गए हैं। जैसा कि पहला प्रश्न देखने को मिल रहा होगा कि हजारी प्रसाद द्विवेदी अथवा विद्यानिवास मिश्र की निबंध शैली की समीक्षा कीजिए, ठीक है। यहाँ पे अथवा लगा दिया गया है तो आपको ध्यान में रखना है कि चाहे आप हजारी प्रसाद द्विवेदी की या फिर विद्यानिवास मिश्र की, दोनों को दोनों की मत कीजिएगा, किन्हीं एक की, चाहे हजारी प्रसाद द्विवेदी हो चाहे विद्यानिवास मिश्र हो, इन्हीं के निबंध शैली की इन्होंने किस प्रकार से किस शैली में अपना निबंध को लिखा है, उसमें कौन कौन से गुण हैं, कौन कौन से दोष हैं, इन सारी चीज़ों को आपको वहाँ पे उनकी समीक्षा करनी रहेगी, आपको वहाँ पे बताना रहेगा, ठीक है। तो आई होप ये सारी चीज़ आप अच्छे से कर ले जाएंगे, ठीक है। देखते हैं दूसरा नंबर प्रश्न यहीं पे दिया गया है। दूसरा नंबर प्रश्न कह रहा है नाट्य तत्वों के आधार पर, नाट्य तत्वों के आधार पर चंद्रगुप्त नाटक की सदो उदाहरण समीक्षा कीजिए। नाट्य तत्व मतलब आप समझ रहे होंगे, अगर आपने नाटक को पढ़ा होगा तो वहाँ पे नाटक के स्टार्टिंग में ही कुछ नाट्य तत्व दे दिए जाते हैं, वहाँ पे कुछ इन लोगों की जो है इंट्रोडक्शन कर दिया जाता है, बता दिया जाता है, या नाटक का उद्देश्य क्या है ये बता दिया जाता है, या नाटक खत्म होने के आखिरी में बता दिया जाता है। तो आपको उन नाट्य तत्वों को ध्यान में रखते हुए जो चंद्रगुप्त नाम का एक नाटक है उसका आपको सदो उदाहरण, उदाहरण देते हुए क्या करनी रहेगी, आपको समीक्षा करनी रहेगी, ठीक है। तो आपको कितने शब्दों में, 200 शब्द में करने हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है और 5 ही प्रश्न करने हैं, जबकि यहाँ पे आपको कई प्रश्न दिए गए हैं। तीसरा नंबर प्रश्न देखते हैं, रंग शिल्प और नाट्य भाषा, ठीक है। क्या रंग शिल्प और नाट्य भाषा के आलोक से, आलोक में आधे अधूरे की समीक्षा कीजिए, ठीक है। क्या रंग शिल्प में और नाट्य भाषा में, ठीक है, रंग शिल्प और नाट्य भाषा के आलोक में, ठीक है, आलोक में आधे अधूरे नामक का जो नाटक हुआ है, आधे अधूरा नामक एक नाटक लिखा गया है, उसकी आपको क्या करना रहेगा, समीक्षा करना रहेगा, ठीक है। यहीं पे आपका चौथा प्रश्न आ जाता है मेरे प्यारे दोस्त, शेखर, ठीक है, शेखर, उसके बाद एक जीवनी, ये नाम है, एक जीवनी का नाम है क्या, शेखर एक जीवनी, ये एक पूरी जीवनी का नाम है। कह रहा है मैं बाल मनोविज्ञान का अद्भुत प्रस्फुटन हुआ है, ठीक है। प्रस्फुटन का मतलब आप समझ रहे होंगे कि वहां पे उभारा गया है, इसके बारे में वहां पे जानकारी आपको दी गई है कि हुआ है। समीक्षण प्रस्तुत कीजिए, मतलब ये आपको वहां पे दिखाना रहेगा कि हाँ ये चीज़ सत्य है, वहां पे जो है बाल मनोविज्ञान के बारे में जो है चर्चा की गई है, वो भी उदाहरण के साथ आपको यहाँ पे दिखाना रहेगा, ठीक है। पांचवा नंबर प्रश्न इसी प्रकार से आपके सामने आ जाता है मेरे प्यारे दोस्त। 8 प्रश्न दिए गए हैं, आपको 5 ही करने हैं, मतलब 3 आपको बिल्कुल भी नहीं करने, ये ध्यान में रखिएगा। दिया है गोदान, ठीक है, कृषक जीवन की करुण, क्या गोदान कृषक जीवन की करुण गाथा का महा, महाकाव्यात्मक उपन्यास है, सदो उदाहरण समीक्षा कीजिए। जो गोदान नाम का जो है उपन्यास है उसको क्या कहा है कि कृषक जीवन की एक करुण गाथा है, ठीक है। करुण मतलब आप समझ रहे होंगे कि एक दुख भरी गाथा है, ठीक है, या क्या है गो दुख भरी गाथा है। इस महाकाव्य महाकाव्यात्मक उपन्यास की क्या करनी है आपको, समीक्षा करनी है, वो भी उदाहरण देते हुए आपको दिखाना है कि हाँ इसमें वाकई में दुख के बारे में बताया गया है कि एक किसान अपने करुणा में जीवन को कैसे व्यतीत करता है, इसके बारे में चर्चा की, की गई है, तो वही आपको यहाँ पे बताना रहेगा, ठीक है। छठा नंबर प्रश्न ऐसे ही आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा कि कहानी कला के तत्वों, क्या कहानी कला के तत्वों पर आ, पूस की रात, पूस की रात एक कहानी है कि समीक्षा करनी है, ठीक है। मतलब कह रहे हैं कहानी कला, जो कहानी, एक कहानी लिखने की जो एक कला होती है उसके आधार पर, उसके कहानी लिखने की एक कला होती है, उसके कुछ तत्व भी होते हैं, उसके आधार पे आपको क्या करना रहेगा, पूस की रात की नाम की एक कहानी है पूस की रात, उसके बाद उसकी आपको क्या करनी रहेगी, समीक्षा करनी रहेगी, उसके बारे में चर्चा करना रहेगा, ठीक है। सातवां नंबर प्रश्न यहीं पे आपको देखने को मिलता होगा कि साहित्य की पहचान, क्या साहित्य की पहचान निबंध का सारांश लिखिए। जो साहित्य की पहचान नाम का एक निबंध है, साहित्य की पहचान नाम का एक निबंध है, उसकी आपको क्या करना रहेगा, उसका जो सारांश है उसको आपको लिखना रहेगा कि मतलब टोटल कुल मिला के इसमें कहना क्या चाहता है कवि, उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना रहेगा। लेखक लिखना क्या चाहता है ये आपको बताना रहेगा। आठवां नंबर प्रश्न यहीं पे देख सकते हैं कि मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है, ठीक है, क्या मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है, निबंध की केंद्रीय संवेदना का निरूपण कीजिए, ठीक है। इसमें किस चीज़ को केंद्र मान के, किस चीज़ को केंद्रित मान के किया गया है, कहा गया है, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना रहेगा। तो आई होप यहाँ पे सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी लघु उत्तरीय के बारे में। तो जैसे ही मेरे प्यारे दोस्त आपके पांच लघु उत्तरीय प्रश्न समाप्त होते हैं, वहीं पे आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट हो जाता है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का मतलब होता है खंडसा, ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। उसके नीचे भी मेरे प्यारे दोस्त नोट करके कुछ इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, जैसे लिखा है निम्नांकित गद्यावतरणों में से किन्हीं दो की संदर्भ व्याख्या कीजिए। मतलब यहाँ पे आपको कुछ गद्य दिए गए हैं और उसको आपको पढ़ना रहेगा और उनकी संदर्भ सहित क्या करनी रहेगी, व्याख्या करनी रहेगी, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे संदर्भ लिखना आता ही होगा और उसके बाद इस चीज़ की व्याख्या करनी रहेगी, ये आपको बताना रहेगा। संदर्भ में आपको ये बताना रहता है ये लेखक किस, इसके लेखक कौन है और उसके बाद आ, इस ये कौन से जगह से उठाया गया है, ठीक है, ये जो पैराग्राफ है ये कहाँ से लिया गया है ये भी आपको बताना रहता है। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे लिखा है जो मनुष्य अवकाश भोगी नहीं है, दूसरे दूसरों की मेहनत पर नहीं जीता वरन अपनी मेहनत पर खुद जीता है और दूसरों को जिलाता है, उसके लिए सौंदर्य कर्ममय जीवन से बाहर नहीं होता, ठीक है। स्वस्थ मनुष्य भोजन के भोजन से तृप्त होता है, लेकिन केवल स्वाद के लिए भोजन करना अस्वस्थ आदमी का काम होता है, ठीक है। मतलब कह रहे हैं कि यहाँ पे आप इसकी व्याख्या करनी रहेगी, हमें अगर करना हो तो हम तो दो से तीन पेज में कर सकते हैं। तो आप भी यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो मनुष्य अवकाश भोगी नहीं है, इतने से ही आप समझ सकते हैं अवकाश मतलब होता है छुट्टी, जो ज़्यादा छुट्टी ना लेता हो। तो जो मनुष्य अवकाश भोगी नहीं है मतलब कि जो आदमी है बिना थके काम कर रहा हो, बिना रुके काम कर रहा हो, लगातार निरंतरता के साथ कार्य कर रहा हो, बिना किसी छुट्टी के काम कर रहा हो, ठीक है, वो अपने काम की तरफ ज़्यादा फोकस कर रहा हो, वहाँ पे आगे क्या कह रहे हैं, अवकाश भोगी नहीं है, दूसरों की मेहनत पर नहीं जीता। मतलब कह रहे हैं कि जो दूसरों के ऊपर डिपेंड ही नहीं करता है कि मतलब वो लाएंगे तो हम खाएंगे, उसको उससे मतलब ही नहीं है, वो खुद काम करता है और खुद के काम के ऊपर विश्वास रखता है और खुद के ऊपर विश्वास रखता है, उसी के बारे में यहाँ पे चर्चा की जा रही। तो इसी प्रकार से आपको व्याख्या करनी रहेगी। यहाँ पे दूसरा आपको दे दिया जाता है, ठीक है, संपत्ति और सहृदयता, क्या संपत्ति और सहृदयता में बैर है, ठीक है, संपत्ति और सहृदयता हृदयता में बैर है। हम भी दान देते हैं, धर्म करते हैं, लेकिन जानते हो क्यों? केवल अपने बराबर वालों को नीचा दिखाने के लिए। हमारा दान और धर्म कोरा अहंकार है, विशुद्ध अहंकार है। हम ऐसे करके यहाँ पे आपको पूरा पैराग्राफ दे दिया जाएगा, ठीक है। आगे यहीं पे अगर आप देख सक देखना चाहें तो देख सकते हैं, यहाँ पे ये पूरी चीज़ें तो दी गई है। यहाँ पे कह रहे हैं इतने बड़े आदमी हो गए हैं कि हमें नीचा और कुटिलता, क्या हमें नीचता और कुटिलता से ही आनंद मिलता है, ठीक है। यहाँ पे ये बता रहा है, इसकी भी आपको व्याख्या करनी रहेगी और संदर्भ भी करना रहेगा। वैसे ही आपको यहाँ पे तीसरा दे दिया जाएगा, तुम्हारे लिए जीने का मतलब रहा, रहा है कितना कुछ एक साथ होकर, कितना कुछ एक साथ पाकर, कितना कुछ एक साथ ओढ़ कर जीना, ठीक है, वह उतना कुछ भी तुम्हें किसी एक जगह ना मिल पाता। इसीलिए जिस किसी के साथ भी ज़िंदगी शुरू करती है, करती, शुरू करती, तुम हमेशा इतनी ही खाली, इतनी ही बेचैन बनी रहती, ठीक है। ये आपको यहाँ पे बताना रहेगा, इसका भी संदर्भ सहित व्याख्या करना रहेगा। यहाँ पे आगे दूसरा पैराग्राफ, चौथा पैराग्राफ दे दिया जाता है आपको कि यह खेती क्या, यह खेती का मज़ा है और एक एक भाग्यवान ऐसे पड़े हैं जितने जीने जिन्हें, यहाँ पे जिन्हें लिखना चाहिए था, तो जिनके, जिन्हें पास जाड़ा, जिनके पास जाड़ा आए तो गर्मी, गर्मी से घबरा कर भागें और मोटे गद्दे, लिहाफ, क्या लिहाफ कंबल, मजाल है जाड़े की गुजर, जाड़े की गुजर हो जाए। वहाँ पे मतलब कह रहे हैं कि वो इतना ओढ़ ओढ़ के बैठते हैं अगर ठंडी आ जाती है कि उनके मजाल है कि थोड़ा सा भी वहाँ पे ठंड पहुँच जाए, ठीक है। तकदीर की खूबी है, मंजूरी है, मंजूरी, मजूरी हम करें, मज़ा दूसरे लूटते हैं। मतलब कह रहे हैं ये तकदीर की खूबी होती है कि मजूरी हम लोग करते हैं, मेहनत हम लोग करते हैं और मज़ा कोई दूसरा लूट जाता है। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अगर क्लियर हो गई मेरे प्यारे दोस्त तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करो और मिलते हैं नए वीडियो में नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।